हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज बनाएँगे veg spring roll, जिसे हम रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाएँगे। बहुत ही टेस्टी बनता है ये। और सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे। मसाला तैयार करने के लिए मैंने ये सारी चीज़ें ली हैं। ये अदरक और लहसुन है, दो बड़े चम्मच लहसुन और दो बड़े चम्मच अदरक है। ये एक कैरेट है, ये थोड़ा सा पत्ता गोभी लिया है मैंने, और ये प्याज है एक बड़ा साइज़ का, और एक शिमला मिर्च है जिसे मैंने लंबाई में काटा हुआ है। अब सबसे पहले हम एक पैन को गर्म करेंगे, उसमें तेल डालेंगे दो बड़े चम्मच। उसके बाद इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन, जिसे हमने बारीक काट के रखा हुआ है। अब थोड़ा इसे चला लेंगे, उसके बाद बाकी चीज़ें डालेंगे। अब इसमें डालना है प्याज। प्याज को भी थोड़ा सा चला लेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे कैरेट। कैरेट को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसे थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। बहुत ही टेस्टी बनते हैं स्प्रिंग रोल, आप ट्राई ज़रूर करें, बहुत ही अच्छे लगेगा आपको। अब इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी और साथ में ही डालेंगे शिमला मिर्च। अब सारी चीज़ों को थोड़ी देर पकने देंगे। इसे हम हाई फ्लेम में पकाएँगे। उसके बाद एक बड़ा चम्मच शेजवान सॉस डालेंगे। अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप रेड चिली सॉस भी डाल सकते हैं। अब सारे वेजिटेबल के साथ सॉस को मिला देंगे। अब इसमें डालना है नमक। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। उसके बाद आधी चम्मच सोया सॉस ऐड करेंगे, आधी चम्मच सिरका डालेंगे। उसके बाद सारी वेजिटेबल्स को अच्छे से मिला देंगे। जो हमने सॉस डाले हुए हैं उसमें अच्छे से लगना चाहिए। इसे हमें हाई फ्लेम पे ही बनाना है। अगर धीमी आंच करेंगे तो इसमें से पानी निकल आएगा, तो अच्छे नहीं बनेंगे स्प्रिंग रोल। मसाला तैयार हो गया है। अब स्प्रिंग रोल की सीट्स बनाएँगे। सीट बनाने के लिए मैंने आधा कप मैदा लिया है और आधा कप मैं कॉर्नफ्लावर पाउडर डालूँगी। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। उसके बाद इस, इसका हमें बैटर तैयार करना है। पहले ऐसे ही मिला देंगे जिससे कि नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें हम एक कप दूध डालेंगे और धीरे-धीरे इसका बैटर तैयार करेंगे। आधा आधा कप हमने मैदा और कॉर्नफ्लावर पाउडर डाला है, तो इसमें एक कप दूध लगेगा। आप स्प्रिंग रोल की सीट्स सिर्फ मैदे से भी बना सकते हैं। इस तरह का बैटर तैयार करना है।
जो ये बैटर है पतला ही रहेगा, इस तरीके का ही होना चाहिए। तो अब इसके हम सीड्स तैयार करेंगे। इसमें बैटर डालना है थोड़ा, उसके बाद इसे फैलाना है, इसे पेन को पकड़ के जितना फैलता जाएगा उतना फैलाना है। उसके बाद अब इसे हम पलट देंगे। इसी तरीके से सारी सीड्स तैयार करने हैं और अब इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे। इसमें मैंने मैदा डाला हुआ है, जिससे ये जो सीट है इसमें चिपकेगा नहीं। इसी के ऊपर से हम दूसरा सीड्स भी रख देंगे, उससे एक दूसरे के ऊपर नहीं चिपकेंगे, इसलिए मैदा डाला हुआ है। मैंने सीड्स तैयार कर ली है, ये देखिए। अब स्प्रिंग रोल्स तैयार करेंगे। एक सीड्स ले ली मैंने, उसमें जो हमने मसाला तैयार किया हुआ है उसे डालना है एक दो चम्मच। अब इसमें मैंने बैटर को बचा के रखा हुआ था, जिसकी सीड्स तैयार की, उसे चारों तरफ से लगा देंगे। इससे ये अच्छे से चिपक जाएगा और इस तरीके से फोल्ड करना है। पहले दोनों तरफ से फोल्ड करेंगे, उसके बाद ऊपर से ऐसे बनाना है। स्प्रिंग रोल तैयार हो गया है। ऐसे ही हम सारे स्प्रिंग रोल तैयार करेंगे। पहले दोनों साइड से हमें फोल्ड करना है, उसके बाद ऊपर की तरफ से भी फोल्ड करना है और ऐसे घुमाते जाना है। तो स्प्रिंग रोल तैयार हो गया। अब इसे हम तलेंगे। तलने के लिए मैंने तेल को पहले से ही गर्म करके रखा हुआ है। तेल में स्प्रिंग रोल को डालेंगे और इसे पकने देंगे। स्प्रिंग रोल को पकने के बाद थोड़ी देर बाद इन्हें हम पलट देंगे। इसी तरह से सारे स्प्रिंग रोल तलने हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं स्प्रिंग रोल। स्प्रिंग रोल बन के रेडी हो गए हैं। अब इन्हें निकाल देंगे। मैंने स्प्रिंग रोल को काट के रख दिया है। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।